Hello Students, मैं हूं JASWINDER KUMAR और मैं सत्यम कॉलेज ऑफ Polytechnic Nakodar में एज ए सीनियर लेक्चरर का काम कर रहा हूं। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है Electronics-II। तो Electronics-II जो जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट भी बोलते हैं, अगर आप ईसीई का diploma कर रहे हो तो वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड सर्किट आएगा। अगर आप बीटेक कर रहे हो तो आपको वहाँ पे लिखा आएगा एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स। तो ये सभी जो है analogue electronics, Electronics-II, electronics device and circuit, ये सभी एक ही हैं, बस नाम थोड़े से अलग किए हुए हैं उन्होंने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हमने क्या-क्या स्टडी करना है। बेसिकली ये वीडियो उनके लिए है जो इलेक्ट्रिकल का diploma कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल का, ईसी का, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन का, ट्रिपल ई का diploma कर रहे हैं या फिर बीटेक कर रहे हैं, उनके लिए है ये। तो यहाँ से मैं आपको बेसिक्स बताऊंगा, इसके क्या-क्या बेसिक्स हैं, क्या होता है, तो हमने कौन-कौन से चैप्टर करने हैं, ठीक है, अब ये मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो है Electronics-II, जिसको हम ईडीसी भी बोलते हैं। तो बेसिकली ये सर अब Electronics-II आ गया, इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस एंड सर्किट बोल रहे हो, ठीक है, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स बोल रहे हो, सबसे ज़्यादा ये पॉपुलर नेम है एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स। तो सर ये कहाँ पे यूज़ होता है, क्या है सर, इतना कुछ पढ़ना पड़ेगा, क्यों ज़रूरी है, ऐसा हमें क्या इसकी इम्पोर्टेंस है, तो ये चीज़ें आपको फर्स्ट आपको पता होनी चाहिए, फिर ही आपका इंटरेस्ट बनेगा। तो सबसे पहले हम इसका इंटरेस्ट बनाता हूँ मैं आपको, साथ साथ में आपको Syllabus भी इसका डिस्कस करते जाएंगे हम। तो देखिए जैसे भी हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट होते हैं, ठीक है, तो जितने भी हम एनालॉग एम्पलीफायर देखते हो आप, एम्पलीफायर लगे हुए हैं, एम्पलीफायर देखते हो, पावर एम्पलीफायर देखते हो, ठीक है, तो अगर आप एम्पलीफायर की स्टडी कर रहे हो, ऑसिलेटर की स्टडी कर रहे हो, wave shaping, click and clapping की स्टडी कर रहे हो, तो आपको EDC electronic device and circuit आने चाहिए, ठीक है। कैसे कैसे क्या क्या है वो अभी आपको मैं बताता हूँ, और साथ साथ में इसकी इम्पोर्टेंस भी बताते जाता हूँ कि क्या क्या इसकी इम्पोर्टेंस है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो फर्स्ट चैप्टर आता है हमारा, जिससे आपको इम्पोर्टेंस भी साथ में पता चल जाएगी, जो फर्स्ट चैप्टर हमारा आता है, अगर आपने Electronics-II करनी है, फर्स्ट चैप्टर हमारा आता है ट्रांजिस्टर ऑडियो पावर एम्पलीफायर। तो सर ये ट्रांजिस्टर ऑडियो पावर एम्पलीफायर क्या होता है, तो बेसिकली ये एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में ही आता है। बेसिकली जो पावर एम्पलीफायर है सर ये कहाँ पे है, जैसे आप डीजे सिस्टम घर में लगाते हो, जब भी आपका कोई मैरिज होती है, ठीक है, कोई पार्टी करते हो, तो वहाँ पे डीजे सिस्टम लगा होता है। तो बड़े-बड़े जो बल्क में ऐसे वीसीआर टाइप लगे होते हैं ना, तो वो हमारा होता क्या है बेसिकली वो एम्पलीफायर सर्किट होते हैं।
तो वो एम्पलीफायर बने होते हैं। तो अभी आपको एप्लीकेशन भी याद आ गई होगी, डीजे सिस्टम, ठीक है। अब हम घर में लगाना हो तो वो हम नहीं लगाते, ठीक है, हमारे पास इतने इक्विपमेंट नहीं होते। इसका मतलब पावर एम्पलीफायर का क्या काम है, अगर आपने कोई पब्लिक करने हैं, स्पीच देनी है, ठीक है, कोई कॉन्फ्रेंस रखनी है, ठीक है, तो आपको क्या चाहिए, एम्पली ऐसा ऐसी चीज़ चाहिए जो आपके जो मैं बोल रहा हूँ उस सिग्नल को बड़ा करके शो करे, ठीक है। लाउड स्पीक जैसे हम स्पीचिंग करते हैं, ठीक है, तो वो चीज़ बड़ा करके शो करे। उसके लिए हमें उन्होंने साइंटिस्ट ने डिज़ाइन किया audio transistor audio power amplifier. तो वो क्या करता है, सिग्नल को बूस्ट अप कर देता है, बड़ा कर देता है। तो इसकी एप्लीकेशन भी आपको पता चल गई, और ये भी आप अगर आपको ये चीज़ पता चल जाएगी तो आपको पता चल सकता है कि कहाँ कहाँ यूज़ होता है। तो ये भी आपको पता चल गया। इसमें हम क्या स्टडी करेंगे, इसमें हम स्टडी करेंगे difference between voltage amplifier and power amplifier. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पॉइंट ऑफ व्यू कि डिफरेंस क्या है इसमें, वोल्टेज एम्पलीफायर में और पावर एम्पलीफायर में क्या डिफरेंस है। मैं इसकी भी वन बाय वन जो है वीडियो इसकी बनाता जाऊंगा, तो आपको फर्स्ट डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है। ये भी मैं इसकी वीडियो बना दूंगा आपको। फिर इसमें आएगा कि जो एक एम्पलीफायर होता है, एक अच्छा एम्पलीफायर अगर आपने लेना है अपने घर में लगाने के लिए, या फिर अगर डीजे सिस्टम लगाना है, तो एक अच्छा एम्पलीफायर अगर डीजे सिस्टम, अच्छा डीजे सिस्टम बनाना है तो आपको क्या-क्या पैरामीटर हैं जो देखने पड़ेंगे। तो आपको एम्पलीफायर के कौन से इंपॉर्टेंट टर्म हैं, जैसे कि हमारे पास कलेक्टर एफिशिएंसी, ये भी देखनी पड़ेगी। डिस्टॉर्शन कितनी आती है, अगर ऐसा एम्पलीफायर डीजे सिस्टम हम ले आए वहाँ पर डिस्टॉर्शन ज़्यादा आ जाए, मीन्स नॉइस ज़्यादा आए, तो वो अच्छा नहीं होगा। तो डिस्टॉर्शन कम वाला हमने चाहिए होगा। तो हम ऐसे बोलते हैं कि भाई जो है कॉस्टली लेना है, तो ज़रूरी नहीं कि कॉस्टली भी अच्छा हो, ठीक है। तो हमसे देखना पड़ेगा। ऐसे डिसिपेशन कैपेसिटी क्या होती है, जैसे हम कुछ टाइम के बाद चलाते हैं, ठीक है, तो वो हीटअप हो जाता है, तो उसको बोलते हैं पावर डिसिपेट कितनी करता है। जैसे अब जितने भी लैपटॉप आ रहे हैं उसकी डिसिपेशन क्या है, कम है। पहले वाले लैपटॉप में फ़ैन लगा हुआ है, उसमें डिसिपेशन क्या होती है, हीट ज़्यादा निकलती है, तो आगे आगे इम्प्रूवमेंट होती है। ऐसे आगे इसकी टाइप्स आएगी कि क्लास ए एम्पलीफायर क्या होता है, बी बी सी एम्पलीफायर क्या होता है, ठीक है। तो ये सभी इसकी क्या है, इसकी एप्लीकेशन आएगी। ऐसी हम क्लास ए के में देखेंगे, ऐसी हम देखेंगे कि जो ट्रा-, जो ट्रांसफार्मर है वो कौन सी, जो इम्पीडेंस मैचिंग कैसे होती है उसमें, ये चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हीट सिंक की हमें क्या ज़रूरत है ये भी देखेंगे बेसिकली, ठीक है। ऐसे पुश पुल एम्पलीफायर क्या होता है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ये दस काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और ऐसे ही कम्प्लीमेंट्री पुश पुल एम्पलीफायर क्या होता है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, वो मैं वन बाय वन बताता रहूँगा आपको।
अब आपको ये पता चल गया कि अगर डीजे सिस्टम है, ऑडियो पब्लिक एड्रेसिंग सिस्टम है, वहाँ पे देख लो कितना है कि हमें दस हज़ार बीस हज़ार ऐसे भी किसी को स्पीच देनी हो तो वहाँ पे एम्पलीफायर सर्किट लगाना ही है। हमारे जितने भी पॉलिटिक्स हैं, पॉलिटिक्स नेता वगैरह हैं, वो सभी क्या करते हैं, इसको ही यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे वाला क्या है, आगे हमारा आता है बेसिकली, आगे की बात करते हैं, आगे आता है ट्यून वोल्टेज एम्पलीफायर। तो अगर हम बात करें ट्यून वोल्टेज एम्पलीफायर की, ये क्या काम करता है, ठीक है, ये कैसे है, क्या काम करता है सर, फिर से एम्पलीफायर आ गया। अब साथ में क्या लग गया यहाँ से ट्यून, तो ट्यून वोल्टेज एम्पलीफायर क्या होता है, ठीक है, तो ये भी क्यों पढ़ना पड़ेगा सर हमें, ये भी बता दीजिए, अभी बताता हूँ मैं। तो इसकी एप्लीकेशन क्या है ट्यून वोल्टेज एम्पलीफायर की, देखिए जैसे आप रेडियो चलाते हो, ठीक है, तो रेडियो में क्या करना पड़ता है, आपको पर्टिकुलर सिग्नल जो है सिलेक्ट करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप पर्टिकुलर सिग्नल जो है वो सिलेक्ट करते हो, मीन्स कौन सी सिग्नल, जो सिग्नल है कौन सी फ्रीक्वेंसी को वो एम्पलीफाई करेगा। मीन्स मान लीजिए आपने कोई चैनल सेलेक्ट किया, एफएम की एग्जांपल दे देता हूँ, एफएम में 98 पॉइंट कुछ भी आपने 7 एफएम रेनबो कुछ भी आपने किया, सेलेक्ट किया, ठीक है, तो वो आप जब सेलेक्ट कर लेते हो, ठीक है, तो वो सिग्नल को आपने सेलेक्ट किया, फिर उसको क्या करना है, वो सिग्नल जो हमने सेलेक्ट कर लिया वो वाला पोर्शन, उसको एम्पलीफाई भी करना पड़ेगा, बड़ा भी करना पड़ेगा। तो वो काम होता है ट्यून वोल्टेज एम्पलीफायर का, एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को सिलेक्ट करना और फिर उसको एम्पलीफाई कर देना, तब हम यूज़ करते हैं वहाँ पे ट्यून वोल्टेज एम्पलीफायर। हमारा रेडियो सिस्टम में, हमारे टीवी सिस्टम में जब हम चैनल को भी ट्यूनिंग करते हैं तो यही चीज़ें होती है, वो पर्टिकुलर ट्यून जो पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को एम्पलीफाई करने के काम आता है। तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आप अगर माइक्रोवेव रडार सिस्टम में पढ़ते हो, आर्मी वाले हैं, वो भी सिग्नल को कैप्चर कैसे करते हैं, ट्यूनिंग करते हैं कि वो वाला सिग्नल कैप्चर हो जाए और उसको एम्पलीफाई कर ली, कर लिया जाए, ठीक है। तो ये होगी इसकी एप्लीकेशन। इसमें हम देखेंगे सीरीज पैरेलल क्या, रेजोनेंस क्या होती है, ठीक है, कैसे सेलेक्ट करते हैं, सिंगल ट्यून और डबल ट्यून जो है वोल्टेज एम्पलीफायर क्या होता है, उसका क्या फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है और क्या उसकी एप्लीकेशन है, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, वो मैंने आपको बता दिया, तो ये भी आपको पता चल गया। ऐसे आ गया, आगे हमारा आता है फीडबैक इन एम्पलीफायर। तो सर एम्पलीफायर तो पता चल गया कि जो सिग्नल को एम्पलीफाई करता है, अब सर ये फीडबैक वाला कंसेप्ट कहाँ से आ गया, ठीक है, तो ये क्या है फीडबैक इन एम्पलीफायर, तो इसका भी मैं अभी आपको बताता हूँ। जैसे कि हमने फीडबैक इन एम्पलीफायर हम क्यों यूज़ करते हैं? जैसे हम एक होता है, एक ट्रांजिस्टर है हमारे पास, ठीक है, three terminal device, emitter base collector, वो एक ट्रांजिस्टर ही आपको एम्पलीफायर का काम करता है, मीन सिग्नल को बड़ा करने में, छोटे सिग्नल को बड़ा सिग्नल कर देता है। और वही एम्पलीफायर को हम ऑसिलेटर भी काम करवा सकते हैं। तो सर अब ऑसिलेटर क्या है? ऑसिलेटर वो होता है जो सिग्नल को जनरेट करता है, ठीक है, जो पर्टिकुलर सिग्नल की फ्रिक्वेंसी को जनरेट करता है। जैसे ह्यूमन बीइंग, जैसे मैं बोल रहा हूँ, अब ये मैं बोल रहा हूँ इसका मतलब मैं पर्टिकुलर फ्रिक्वेंसी पे बोल रहा हूँ, ठीक है, तो वो भी क्या है, मैं क्या हूँ, ऑसिलेटर। तो ऐसे ही एक एम्पलीफायर हम कैसे ऑसिलेटर बनाते हैं, कैसे उसको एम्पलीफायर वर्क कराते हैं, ये बताता है फीडबैक इन एम्पलीफायर। अगर हमने पॉजिटिव फीडबैक दे दिया उसको, पॉजिटिव फीडबैक दे दिया तो वो बन जाएगा ऑसिलेटर। अगर हमने नेगेटिव फीडबैक दे दिया वो हमारा बन जाएगा एम्पलीफायर। तो ये चीज़ें हम पढ़ेंगे क्या है, और फिर पढ़ेंगे कि वोल्टेज एम्पलीफायर क्या, क्या हम नेगेटिव फीडबैक ही क्यों यूज़ करते हैं। कि हमने बता तो दिया मैंने कि हाँ भी हमने पॉजिटिव फीडबैक यूज़ करना है ऑसिलेटर में, नेगेटिव फीडबैक करना है एम्पलीफायर में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता होगा सर क्यों ऐसे यूज़ करते हैं, तो वो हम पढ़ेंगे कि नेगेटिव फीडबैक की क्या क्या हमें बेनिफिट्स हैं जो हमें एक वोल्टेज एम्पलीफायर में चाहिए होगा। उसका वोल्टेज गेन तो वो नेगेटिव फीडबैक में ज़्यादा होता है, स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है, डिस्टॉर्शन कम होती है, बैंडविड्थ ज़्यादा होती है, ठीक है, ये चीज़ हम वहाँ पे पढ़ेंगे। ऐसे ही अमीटर फॉलोअर और उसकी एप्लीकेशन के बारे में भी पढ़ेंगे। तो ये चीज़ आपको पता चल गया होगा फीडबैक इन एम्पलीफायर हमने चैप्टर क्यों पढ़ना है। आगे आता है हमारा बेसिकली साइनोसॉइडल ऑसिलेटर। तो अब आता है सब ऑसिलेटर तो हमने बता दिया कि क्या है, जो सिग्नल को क्या करता है, बेसिकली सिग्नल को जो है जनरेट करता है, ठीक है, तो वो होता है हमारा ऑसिलेटर। अब यहाँ पे तो मैंने बता दिया। अब सर इसको जब ऑसिलेटर है, इसमें कौन सा यूज फीडबैक मैंने बताया था, मैंने बताया था जब भी हम ऑसिलेटर यूज करते हैं वहाँ पे देखिए पॉजिटिव फीडबैक यूज करते हैं, तो साथ में साइनोसॉइडल ऑसिलेटर आ गया, साथ में पॉजिटिव फीडबैक आ गया। तो साइनोसॉइडल क्यों बोलते हैं, क्योंकि जब भी हम बोलते हैं, जैसे मैं बोल भी रहा हूँ, कोई भी सिग्नल है, सबसे नेचुरल सिग्नल जो होता है साइन वेव होता है, ऐसे वाला, ठीक है, तो ऐसे वाला जो सिग्नल होता है वो वो हमारा साइनोसॉइडल सिग्नल होता है, उसके बारे में भी इसलिए हम इसको साइनोसॉइडल ऑसिलेटर बोलते हैं। फिर हम देखेंगे ऑसिलेटर और अल्टरनेटर में भी क्या डिफरेंस है। ऑसिलेटर बनाने के लिए हमें कौन-कौन सी कंडीशन करनी, कौन-कौन सी कंडीशन हमें पता होनी चाहिए। फिर हम ऑसिलेटर की टाइप के बारे में डिस्कस करेंगे, ये भी पेपर में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन-कौन सी टाइप होती हैं, जैसे कि एलसी ऑसिलेटर होता है। एलसी ऑसिलेटर में भी हमारे पास हार्टले ऑसिलेटर है, कॉलपेट ऑसिलेटर है, ये पेपर में आता ही आता है दस मार्क्स का। ऐसे ही हमारा आरसी ऑसिलेटर है और वीन ब्रिज फेज शिफ्ट ये हमारे तीन जो और ऑसिलेटर हैं, ठीक है। तो ये भी हम पढ़ेंगे, ये भी पेपर में आते ही आते हैं। ऐसे ही हम पीजो इलेक्ट्रिक ऑसिलेटर में भी पढ़ेंगे। ये वन वन बाय वन मैं आपको बताता जाऊंगा। तो आपको पता चल गया कि ये ऑसिलेटर क्यों यूज़ करते हैं, सिग्नल को जनरेट करने के लिए, ठीक है। आगे चलते हैं हम। आगे हमारा क्या है, आगे हमारा आता है वेव शेपिंग के बारे में। सर वेव शेपिंग क्यों यूज़ करते हैं? बेसिकली वेव शेपिंग में हमारा आता है कि हमने कुछ सिग्नल है उसकी, जैसे मान लो मैं बोल रहा हूँ और जब मैं बोल रहा हूँ ये सिग्नल जैसे स्टोर हो रहा है और उसमें थोड़ी सी बीच में कोई बोल रहा है, नॉइस आ गई है, थोड़ा सा सिग्नल में क्या आ गई है, नॉइस। अब हम उसको करने के लिए हम क्या कर, सॉफ्टवेयर के थ्रू करते हैं। तो ऐसे ही वेव शेपिंग में वहाँ पे लिखा आता है क्लिप करना है, क्लैप करना है, क्लिपिंग क्लैपिंग। क्लिपिंग का मतलब होता है काटना। तो जो नॉइस है उसको रिमूव करने के लिए हम वेव शेपिंग सर्किट बनाते हैं। तो वेव शेपिंग सर्किट जो है वो हम देखेंगे कैसे बनेगा। ऐसे ही इसमें वेव शेपिंग में हमारा आ जाता है डायोड, डायोड को यूज़ करके क्लिपिंग सर्किट बनाते हैं, ठीक है। और स्विचिंग के लिए भी, ऑन ऑफ के लिए भी हम यूज़ करते हैं। डायोड कैसे क्लिप करता है, क्लैंपिंग क्या होती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और ट्रांजिस्टर एज ए स्विच कैसे काम करता है, ठीक है। और सबसे है कि मोनोस्टेबल क्या होता है, बाईस्टेबल क्या होता है, मल्टी वाइब्रेटर क्या होता है। तो बेसिकली मल्टी वाइब्रेटर का काम होता है स्क्वायर वेव को पैदा करना, ठीक है। तो स्क्वायर वेव कैसे बनती है वो भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारा आता है, नेक्स्ट का आता है पावर सप्लाई के बारे में। तो सर पावर सप्लाई अब पढ़नी पड़ेगी। यस, आपको पावर सप्लाई के बारे में भी पता होना चाहिए वो क्या है। पावर सप्लाई जैसे कि हम जो जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो डीसी पे चलती हैं, ठीक है, 5 वोल्ट, 9 वोल्ट और 19.5 वोल्ट जो कि हमारा लैपटॉप है। तो ये हमारी डिवाइस जो चलती है वहाँ पे हमें क्या बनाना पड़ता है, जैसे हमारे, हम अभी मैं बात करता हूँ, जैसे कि हमारा, अ, हमारे घर में यूपीएस लगा हुआ है, ठीक है, हम कंप्यूटर चलाते हैं वहाँ पे भी लगा हुआ है, स्टेबलाइज़र लगा हुआ है, हम फ्रिज चलाते हैं, ठीक है, और जो एसी चलाते हैं वहाँ पे भी स्टेबलाइज़र चाहिए। S M P S switch mode power supply भी हमें चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि अनइंटरप्ट कर, जो अब पीछे से सप्लाई चले भी, चली भी जाए फिर भी हमारा काम होता रहे, फिर हमें एस एम पी एस चाहिए। और हमें वोल्टेज रेगुलेटर भी चाहिए, वोल्टेज को कम और ज़्यादा रेगुलेट कर देना, चेंज कर देना, उसके लिए भी हम आईसी पढ़ेंगे seven eight zero five, seven eight, तो ऐसे रेगुलेटर भी पढ़ेंगे कि फिक्स रेगुलेटर कौन से होते हैं, वेरिएबल कौन से होते हैं। तो ये भी हम पावर सप्लाई तो आपको पढ़नी ही चाहिए कि पावर सप्लाई क्या क्या है। आगे आता है हमारा ऑपरेशनल एम्पलीफायर, तो ये भी इम्पोर्टेंट है, जिसको हम बोलते हैं ऑप एम्प।
ये एक आईसी है सेवन सेवन फोर वन। तो ये पढ़ेंगे कि एक ऑपरेशनल एम्पलीफायर क्या होता है, ऑपरेशन एम्पलीफायर को हम एडिशन के लिए, सब्ट्रैक्शन के लिए क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। ट्रांजिस्टर से ये अच्छा है, तो ये क्या क्या है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, और इससे क्या क्या ऑपरेशन कर सकते हैं, क्या क्या एप्लीकेशन बना सकते हैं उसके बारे में, एडिटर क्या है, इंटीग्रेटर, डिफरेंशिएटर कैसे बनाते हैं, ये हम देखेंगे। ये देखिए आईसी लिखा हुआ है सेवन फोर वन, तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। ऐसे ही ब्लॉक डायग्राम हम आईसी देखेंगे, ट्रिपल फाइव आईसी जिसको हम टाइमर बोलते हैं, ये कैसे काम करता है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आज इस वीडियो में आपको Syllabus के बारे में डिस्कस करवा दिया कि ये सेवन चैप्टर है जो आपको पढ़ने पड़ेंगे, और ये इम्पोर्टेंस भी आपको बता दी कि इसकी क्या इम्पोर्टेंस है आपकी लाइफ में, डेली लाइफ में। अगर आप ऐसे ही जूनियर इंजीनियर का एग्ज़ाम दे रहे हो, रेलवे में एग्ज़ाम दे रहे हो इंजीनियरिंग का, तो आपको ये चीज़ें वो पूछेंगे तो तभी आपको आने चाहिए। और इंटरव्यू में भी ये ऐसे पूछ लेते हैं पावर सप्लाई कौन कौन सी होती है, जो मैंने Syllabus ही बोला है ऐसे ही पूछ लेते हैं, इसके बारे में ही बेसिक्स पूछ लेते हैं। तो ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। और साथ में है प्रैक्टिकल। प्रैक्टिकल में भी क्या क्या हम सीखेंगे, लिस्ट ऑफ प्रैक्टिकल क्या है तो वो भी हम देखेंगे कि जो पुश पुल एम्पलीफायर है उसकी हम आउटपुट कैसे निकालते हैं, नेगेटिव फीडबैक जो है वो कैसे यूज़ करते हैं हम, नेगेटिव फीडबैक को हम कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। ऐसे हम एमीटर फॉलोअर सर्किट क्या होता है, इसकी वोल्टेज गेन करंट गेन देखेंगे। हार्टले ऑसिलेटर क्या होता है, कॉलपिट्स ऑसिलेटर क्या होता है, इसके बारे में देखेंगे। सीआरओ में आरसी कांस्टेंट के बारे में देखेंगे कि आरसी कांस्टेंट क्या होता है। ऐसे मैंने क्लिपिंग सर्किट का हम एक्सपेरिमेंट करेंगे, क्लैपिंग का करेंगे, ठीक है। तो ऐसे हम मल्टी वाइब्रेटर का सीआरओ से वेव देखेंगे, जो मैं बोलूँगा वेव कैसे आती है, ठीक है, ये चीज़ें हैं, ठीक है। और आगे है हमारा, आगे ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं सभी। अगर आपको थ्योरी आती होगी तभी आप प्रैक्टिकल अच्छे से कर पाओगे। ऐसे ही ओप एम्प ऑपरेशनल एम्पलीफायर में कैसे हम इन्वर्टिंग, एडिटर, सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं वो देखेंगे। ऐसे ही हम आईसी पाँच ट्रिपल फाइव को कैसे मल्टी वाइब्रेटर, मोनोस्टेबल वाइब्रेटर कैसे यूज़ करते हैं वो देखेंगे। ऐसे ही मैंने वोल्टेज रेगुलेटर बोला था सेवन एट ज़ीरो फाइव, इसका मतलब होता है सेवन एट सीरीज है वोल्टेज रेगुलेटर की, जीरो फाइव का मतलब ये फाइव वोल्ट ही निकालेगा। इसके बारे में देखेंगे। सेवन नाइन भी ऐसी सीरीज है, सेवन नाइन फिफ्टीन, इसका मतलब फिफ्टीन वोल्ट, अगर इनपुट में कुछ भी चेंज होता रहे आउटपुट में फिफ्टीन वोल्ट ही आएगी, ये भी हम देखेंगे। तो ये था हमारा बेसिकली जो Syllabus जो मैंने आपको बता दिया कि क्या-क्या Syllabus है इसमें आपको देखना पड़ेगा। और जो टीचर है यहाँ पे उसने और बोला है इसके बारे में, यहाँ पे अभी मैं बता देता हूँ क्या उसने बोला है। यहाँ पर अगर teacher should bring the electronic component device in the classroom lectures में उन्होंने बोला है कि इसके प्रैक्टिकली ये चीज़ करवानी होगी आपको। तो आगे चलते हैं, आगे आती है बुक्स कौन सी प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पर काफ़ी बुक्स बताई गई हैं, तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि अगर आप diploma कर रहे हैं, ठीक है, अगर तो आप diploma कर रहे हो तो एस के सहदेव की बुक आएगी ईडीसी की, और ईगल की भी बुक आ जाती है उसके, वो आप बाय कर सकते हो। एस के सहदेव और ईगल, ईगल पब्लिक, पब्लिकेशंस है उसकी आप, एक लोकल ऑथर है एस के सहदेव, काफ़ी अच्छे हैं मेहरचंद Polytechnic में, तो उस, वहाँ उस, उनकी भी जो है बुक जो है प्रेफर कर सकते हैं। और भी काफ़ी अगर आप बीटेक में चले गए हो, ठीक है, इसके पढ़ने के बाद आप अच्छे जो ऑथर हैं, ठीक है, मैकला हिल, मैग्रे हिल है, ठीक है, और भी ये कहाँ जो है मिलमैन है, ये काफ़ी थोड़ी सी इनकी लैंग्वेज जो है डिफ़िकल्ट होती है, इसलिए मैं आपको इसको अभी diploma ए में हूँ तो अब मैं प्रेफर नहीं करूँगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ईगल की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड सर्किट, ये मैं प्रेफर करूँगा आपको, ये अच्छी बुक है, मैंने पढ़ी है, तो ये आप एज ए diploma और बीटेक में भी कर सकते हो, बट बीटेक में न्यूमेरिकल होते हैं तो आप और बुक्स भी रेफ़र कर सकते हो। तो मैंने आपको बता दिया कि जो बुक रेफ़र करनी है एज ए diploma, और आपने electronic device and circuit Eagle की, या फिर आपने एस के सहदेव सर की जो बुक है वो आपने, बुक जो है रेफ़र कर लेनी है, ठीक है। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कर दीजिए, ताकि मैं और आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियो से बना सकूं। Thank you, thanks a lot, thanks for listening, और कमेंट ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर कीजिए। Bye bye. और जितनी भी ये जो मैं वीडियो बनाता हूँ उसके आपको जो नोट्स है, स्टडी मटेरियल है, मेरी JK smart classes dot com और पी एस बी टी यहाँ पे नंबर शो हो रहा होगा मेरी वेबसाइट, उस वहाँ पे जाके आप डाउनलोड कर सकते।